तो हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग मध्य प्रदेश की राजनीति में महिलाओं का योगदान एवं मध्य प्रदेश में विकास की राजनीति के बारे में पढ़ेंगे। तो राजनीतिक दलों में महिलाओं की क्या भूमिका है उसको देखते हैं। तो प्राचीन भारत की राजनीति में महिलाओं को कुछ स्थान प्रदान किया गया था। महिलाएँ सभा व समिति के सदस्य हुआ करती थीं। अतः प्राचीन काल में भारतीय राजनीति में महिलाओं की सुदृढ़ स्थिति थी, लेकिन मध्यकाल में राजनीति में महिलाओं की स्थिति में परिवर्तन आया और राज्य की राजनीति में उनकी भागीदारी सीमित हो गई। लेकिन आधुनिक काल में महिलाओं की स्थिति में परिवर्तन आया और उन्हें राज्य की राजनीति में विशेष स्थान दिया गया। स्वतंत्रता आंदोलन का स्वतंत्रता आंदोलनों एवं प्रमुख संगठनों में भी महिलाओं का योगदान विशेष रहा। जैसे वर्ष अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में रानी लक्ष्मीबाई, गोंडवाना की शासिका रानी अवंतीबाई आदि का विशेष योगदान देखने को मिला। इसी प्रकार मध्य प्रदेश की राजधानी में होलकर वंश की शासिका देवी अहिल्याबाई होलकर, भोपाल रियासत में महिला शासिका के रूप में नवाब कुदसिया बेगम, नवाब सिकंदर जहां बेगम, नवाब शाहजहां बेगम, सुल्ताना जहां बेगम का भी योगदान विशेष रहा। इस प्रकार मध्य प्रदेश की राजनीति में भी प्राचीन राजवंश से लेकर आधुनिक काल तक महिलाओं का विशेष योगदान देखने को मिला। मध्य प्रदेश शासन महिलाओं की समानता, सुरक्षा, स्वतंत्रता, उनके लिए न्याय, विकास, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक एवं शैक्षणिक सशक्तिकरण के लिए प्रतिबद्ध है। संयुक्त राष्ट्र का मानना है कि सच्ची लोकतंत्र सच्ची लोकतांत्रिक भावना की प्राप्ति के लिए महिलाओं को राजनीतिक भागीदारी को अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो सच्ची लोकतांत्रिक भावना के लिए महिलाओं की राजनीतिक भागीदारी अत्यंत महत्वपूर्ण है। राजनीतिक भागीदारी में महिलाओं के साथ समान व्यवहार का प्रावधान करना सार्थक है और प्रभावी माना जाता है और इनकी शुरुआत जमीनी स्तर से होनी चाहिए। राजनीति में महिलाओं की भागीदारी एक ऐतिहासिक रूपरेखा के रूप में कैसे आगे बढ़ी उसको देखते हैं। तो भारत में महिलाओं की स्थिति से भारत में महिलाओं की स्थिति ने प्राचीन काल में प्राचीन काल से ही कई उतार चढ़ाव देखे। प्राचीन इतिहास में उन्हें सम्मान और समान व्यवहार दिया जाता था, लेकिन मध्यकाल में उनकी स्थिति गिरावट आई। इस अवधि में उन्हें कई रीति रिवाजों एवं परंपराओं का पालन करना आवश्यक था, जैसे कि पर्दा प्रथा, सती प्रथा, बाल प्रथा, बाल विवाह इत्यादि। स्वतंत्रता के बाद भारत में महिलाओं की स्थिति में परिवर्तन आया और उन्होंने अपनी स्थिति अपनी ताकत से पाली, आगे बढ़ना शुरू कर दिया। महिलाओं ने जीवन के सभी क्षेत्रों में जैसे कि राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, धार्मिक क्षेत्रों में भाग लेना स्टार्ट कर दिया। वे उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए शिक्षण संस्थानों में दाखिला लेने लगी। शिक्षा के महत्व की मान्यता ने उन्हें डॉक्टर, वकील, शोधकर्ता, शिक्षक, शिक्षाविद, निदेशक, प्रशासक आदि पेशेवर बना दिया। महिलाओं की भूमिका को मुख्य रूप से गृहस्थ के रूप में पहचाना जाता है, लेकिन घर के कार्यों के क्रियान्वयन के अलावा वे समुदाय एवं राष्ट्र की प्रगति का और विकास में भी महत्वपूर्ण योगदान दे रही हैं। अब है महिलाओं की राजनीतिक भागीदारी। महिलाओं की राजनीतिक भागीदारी में तीन पहलुओं को देखा जा सकता है। मतदाता के रूप में उनकी भागीदारी, निर्वाचित प्रतिनिधि के रूप में उनकी भागीदारी और निर्णय लेने की प्रक्रिया में उनकी भागीदारी। जब इन पहलुओं को उचित तरीके से व्यवहार में लाने की आवश्यकता होती है तो महिलाओं के पास कुछ कौशल और क्षमताएँ होने की आवश्यकता होती है। कुछ मामलों में राजनीति में शामिल महिलाएँ उच्च शिक्षित नहीं हो सकती हैं, लेकिन उनके लिए महत्वपूर्ण कारकों के संदर्भ में अद्यतन रहना महत्वपूर्ण है। इस मामले में महत्वपूर्ण कारक है गरीबी, अशिक्षा, बेरोजगारी की सामाजिक समस्याओं को कम करना। मुख्य रूप से गरीबी से पीड़ित एवं समाज के सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों से संबंधित व्यक्तियों को बेहतर आजीविका के अवसर अर्जित करने के लिए सशक्त बनाने की आवश्यकता है। मध्य प्रदेश की राजनीतिक प्रक्रिया में महिलाओं की भागीदारी। तो महिलाओं की सामाजिक स्थिति तभी सुधरेगी जब वे राजनीति में दृष्टिगोचर होंगी। मध्य प्रदेश में बीसवीं सदी के अंतिम दशकों में महिलाओं की राजनीति में समुचित भूमिका के लिए राजनीतिक एवं सामाजिक स्तर पर प्रयास किए गए। इक्कीसवीं सदी में महिलाओं की राजनीति में भागीदारी में बढ़ोतरी हुई, परंतु यह पर्याप्त नहीं है। यह महिलाओं की राजनीतिक प्रक्रिया में भागीदारी को बृहद एवं सूक्ष्म स्तर पर परीक्षण करने की आवश्यकता है। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद एक ही झटके में सभी महिलाओं को मताधिकार दे दिया गया और राजनीतिक भागीदारी के अवसर मिलने लगे, परंतु इन अधिकार और अवसर का वास्तविक प्रयोग कई दशकों बाद हुआ। सूक्ष्म स्तर पर स्थानीय सुशासन में महिलाओं के सुनिश्चित भागीदारी के प्रावधान उन्नीस सौ तिरानवे में हुए थे। उन्नीस सौ तिरानवे में जब उन्नीस सौ बानवे का पंचायती राज अधिनियम आया था, सेवेंटी थर्ड एवं seventy fourth constitutional amendment act, जहाँ पर एक बटे तीन सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित कर दी गई थी पंचायती राज संस्थाओं में। तो बृहद बृहद स्तर पर देख लेते हैं महिलाओं की भागीदारी। तो मतदान प्रतिशत के में भागीदारी। मध्य प्रदेश की राजनीति में राज्य स्तर पर महिलाओं की राजनीतिक प्रक्रिया में भागीदारी को तीन तथ्यों से आंक सकते हैं। पहला, मतदान प्रतिशत, दूसरा, विधायी सदनों में हिस्सेदारी व तीसरा, मंत्रिपरिषद में उनकी हिस्सेदारी। सरकारी आंकड़े बताते हैं कि महिलाओं में मतदान प्रतिशत पिछले तीन दशकों में काफी बढ़ा है। उन्नीस सौ इक्यानवे के लोकसभा चुनावों में महिलाओं का मतदान प्रतिशत जहां इक्यावन दशमलव चार प्रतिशत था, वहीं दो हज़ार नौ में अंठावन दशमलव चार परसेंट, दो हज़ार चौदह में पैंसठ दशमलव छह परसेंट और दो हज़ार उन्नीस में अड़सठ दशमलव पाँच परसेंट हो गया है। विधानसभा चुनावों में इनका मतदान प्रतिशत दो हज़ार अठारह में चौहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत से बढ़कर दो हज़ार तेईस के सोलहवीं विधानसभा में लगभग लगभग छिहत्तर दशमलव जीरो तीन प्रतिशत हो गया है, अर्थात लगभग दो फीसदी की वृद्धि देखने को मिली। वहीं प्रदेश में 2018 के विधानसभा चुनावों में 1000 पुरुषों पर महिला वोटरों की संख्या 917 थी, वहीं 2023 में 945 हो गई है, जिसमें तीन दशमलव नौ प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। इसके साथ ही 2018 में चौवालीस विधानसभा सीटें ऐसी थीं जहां पुरुषों की तुलना में महिलाओं ने अधिक वोटिंग की थी। 2023 में चौंतीस विधानसभा सीटें ऐसी हैं। इसके साथ ही 2018 में कुल विधानसभा सीटें, कुल 10 विधानसभा सीटें ऐसी थीं जहां महिला मतदाताओं की संख्या पुरुषों से अधिक थी। 2023 में उनतीस विधानसभा सीटें ऐसी हो गई हैं जहां महिला मतदाताओं की संख्या पुरुषों से अधिक है। वहीं चौंतीस सीटों पर महिलाओं ने पुरुषों की तुलना में अधिक वोटिंग की। विधायी सदनों में भागीदारी। मध्य प्रदेश की राजनीतिक प्रक्रिया खासकर लोकसभा और विधानसभाओं में महिलाओं की भागीदारी अत्यंत क्षीण रही है, परंतु इसमें उत्तरोत्तर वृद्धि हो रही है। जैसे 2019 में जहां छह महिलाएं लोकसभा सदस्य थी, वहीं धीरे धीरे 2014 में चार और 2019 में तीन हो गई।
मध्य प्रदेश विधानसभा में जहाँ वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में कुल दो सौ अठासी सीटों में से कुल ग्यारह महिला सदस्य विधानसभा में निर्वाचित हुई थी। महिला सदस्यों की संख्या कालांतर में लगातार वृद्धि हुई है और वर्ष उन्नीस सौ बासठ के चुनाव में रिकॉर्ड चौंतीस महिलाएँ निर्वाचित होकर विधानसभा पहुँची थी। वर्ष 2008 में 25, वर्ष 2013 में 25, वर्ष 2018 में, वर्ष दो हज़ार आठ में 25, 13 में 25, 18 में 21, वर्ष 2023 में हुई सोलहवीं विधानसभा चुनाव में कुल 27 महिलाएँ निर्वाचित होकर विधानसभा में पहुँची। शक्ति संरचना में भागीदारी, राजनीतिक प्रक्रिया में निर्णय लेने वाली संस्थाओं में राज्यों के मंत्रिपरिषद में महिलाओं की भागीदारी निराशाजनक है। वर्तमान में 2014 की स्थिति में राज्य विधानमंडल में पाँच महिलाएँ ही हैं। हालाँकि मध्य प्रदेश के राजनीतिक इतिहास में अब तक सिर्फ़ एक ही बार महिला मुख्यमंत्री राज्य के मुख्यमंत्री पद पर रही हैं। सूक्ष्म स्तरीय स्थानीय सुशासन में महिलाओं की भागीदारी तो तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के पूर्व राजनीतिक स्थानीय राजनीतिक प्रक्रिया में महिलाओं की भागीदारी न के बराबर थी। यहाँ तक कि महिलाएँ अपना मतदान भी नहीं कर पाती थी, परंतु पंचायती राज व्यवस्था एवं नगरीय निकायों में नई व्यवस्था के तहत पचास प्रतिशत सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित कर दी गई हैं। अब स्थानीय राजनीति में उनकी भागीदारी सुनिश्चित हो गई, परंतु संख्या में तो वे आ गई, वास्तविक भागीदारी नहीं हुई। उनमें छद्म नेतृत्व का विकास हो गया। कालांतर में उनमें स्वैच्छिक संगठनों के प्रयास से स्वस्फूर्त भागीदारी का विकास हुआ है। वास्तव में स्थानीय स्वशासन के चुनावों में महिलाओं का मतदान नब्बे प्रतिशत के आसपास था तथा विभिन्न स्तरों की संस्थाओं में उनकी संख्या आरक्षित सीटों से ज़्यादा थी। 2022 के स्थानीय निकायों के चुनाव में यही स्थिति रही। ज्ञात हो कि पुनः महिलाओं की भागीदारी आरक्षित सीटों से अधिक हो गई। इतना ही नहीं, इनमें कमज़ोर वर्गों की महिलाओं की भागीदारी सुनिश्चित हुई है। इस प्रकार स्थानीय स्तर पर महिलाओं की राजनीतिक प्रक्रिया में भागीदारी बढ़ी। निष्कर्षतः हम कह सकते हैं कि बदलते परिवेश में लोकतांत्रिक मूल्यों व महिला सशक्तिकरण के दौर में महिला सहित हर उपेक्षित वर्ग को राजनीतिक प्रक्रिया में प्रतिनिधित्व मिल रहा है और उनको इसको सुनिश्चित करने के लिए वैधानिक उपाय भी किए जा रहे हैं। आने वाले समय में भारतीय राजनीति महिलाओं की स्वस्फूर्त भागीदारी की उम्मीद कर सकते हैं, परंतु बृहद स्तर पर विधायी सदनों में उनकी भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए आरक्षण जैसे प्रावधान करने होंगे। महिलाओं की राजनीति में सक्रिय भागीदारी से समाज की दिशा में बदलाव लाया जा सकता है। मध्य प्रदेश की राजनीति महिलाओं की भूमिका। तो भारत के अन्य राज्यों की तुलना में मध्य प्रदेश राज्य की विधानसभा में महिलाओं का प्रतिनिधित्व कम रहा है, जबकि इस प्रदेश ने देश की राजनीति में रानी दुर्गावती, महारानी लक्ष्मीबाई से लेकर श्रीमती पद्मावती देवी वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन प्रथम विधानसभा गठन के उपरांत निर्मित सरकार में कैबिनेट मंत्री बनी।
विमला वर्मा, जमुना देवी, उमा भारती, सुमित्रा महाजन, सुषमा स्वराज तथा विजय राजे सिंधिया जैसे विजय राजे सिंधिया जैसे कुशल प्रशासक वीरांगनाएँ एवं नेताएँ नेता प्रदान किए। परंतु शिक्षा का निम्न स्तर एवं स्त्री साक्षरता के निम्न प्रतिशत होने के कारण मध्य प्रदेश में आम स्त्रियों की सामाजिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं। यही कारण है कि देश की स्वतंत्रता के पचहत्तर वर्ष मध्य प्रदेश की स्थापना के अड़सठ वर्ष बीत जाने के उपरांत भी मध्य प्रदेश विधानसभा में महिला प्रतिनिधियों की संख्या कोई उल्लेखनीय वृद्धि नहीं देखी गई। मध्य प्रदेश राज्य की स्थापना के पश्चात के अड़सठ वर्षों में संपन्न विधानसभा चुनाव का विश्लेषण करें तो ज्ञात होता है कि राज्य की विधानसभा में महिलाओं का प्रतिनिधित्व बहुत कम रहा। भारत के संविधान द्वारा समानता का अधिकार दिए जाने के बाद भी राज्य विधानसभा में पुरुषों की तुलना में महिला जनप्रतिनिधियों का प्रतिनिधित्व कम है। इस आधार पर मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा चुनाव से लेकर वर्तमान सोलहवीं विधानसभा चुनाव 2024 में महिला प्रतिनिधियों की संख्या का विश्लेषण करके स्पष्ट हो जाता है कि मध्य प्रदेश राज्य की विधानसभा में जिन महिला प्रतिनिधियों को चुना गया है, वह भी राज्य के कुछ प्रसिद्ध राजघरानों की महिलाएँ ही थी। इस प्रकार मध्य प्रदेश राज्य की विधानसभा में आम महिला जनप्रतिनिधियों की संख्या बहुत कम रही। मध्य प्रदेश की राजनीति के अतिरिक्त प्रशासनिक क्षेत्र में भी महिला सदस्य रही हैं। मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्य सचिव निर्मला बूच थी। इसी प्रकार मध्य प्रदेश की प्राथमिक महिला आईपीएस अधिकारी आशा गोपालन थी। हाल ही में मध्य प्रदेश की द्वितीय महिला मुख्य सचिव सत्रह जनवरी 2024 को श्रीमती बीरा राणा को नियुक्त किया गया है। मध्य प्रदेश में राजनीति और प्रशासनिक क्षेत्र के अतिरिक्त न्यायिक क्षेत्र के अंतर्गत मध्य प्रदेश न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश सरोजनी सक्सेना को नियुक्त किया गया था। इन सभी महिलाओं के अतिरिक्त लड़ाकू फाइटर तेजस को चलाने वाली महिला अवनी चतुर्वेदी भी मध्य प्रदेश के रीवा ज़िले से संबंधित हैं। मध्य प्रदेश की जनजातीय महिलाओं के अंतर्गत प्रसिद्ध पिथौरा कलाकार भील जनजाति के पद्मश्री भूरीबाई बैगा जनजाति की जोधैया बाई तो भील जनजाति की हैं भूरीबाई बैगा जनजाति की हैं जोधैया बाई डिंडोरी ज़िले से संबंध है और मोटे अनाज को संरक्षित करने वाली लहरी बाई ने भी मध्य प्रदेश के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। मध्य प्रदेश के चिकित्सक लीला जोशी, जिन्हें मालवा की मदर टेरेसा कहा जाता है, ने अपने जीवन काल में चिकित्सा के क्षेत्र में अनेक अभूतपूर्व काम किए हैं। उनकी उपलब्धि के लिए वर्ष 2020 का पद्मश्री पुरस्कार इन्हें दिया गया। अब मध्य प्रदेश की विधानसभा में महिला जनप्रतिनिधियों की जानकारी का अध्ययन निम्नलिखित तालिका के आधार पर किया जा सकता है। तो उन्नीस सौ में कुल स्थान कितना था? दो सौ अट्ठासी था। प्रतिनिधियों की संख्या, महिला प्रतिनिधियों की संख्या ग्यारह थी, यानी तीन दशमलव आठ एक परसेंट। उन्नीस सौ बासठ में कुल प्रतिनिधि दो सौ अट्ठासी ही रहे। महिलाओं की संख्या रिकॉर्ड चौंतीस रही, यानी ग्यारह दशमलव आठ परसेंट। उन्नीस सौ सड़सठ में दो सौ छियानवे सीटें होने के बावजूद भी आठ महिलाएँ ही जीत पाई, दो दशमलव सात परसेंट भागीदारी रही। उन्नीस सौ बहत्तर में दो सौ छियानवे सीटें हुई, लेकिन ग्यारह महिलाएँ जीती, तीन दशमलव सात एक परसेंट। उन्नीस सौ सत्तर में तीन सौ बीस सीटें हो गई, लेकिन आठ महिलाएँ जीती, दो दशमलव पाँच परसेंट। उन्नीस सौ अस्सी में तीन सौ बीस सीटें थीं, दस महिलाएँ जीत पाई, तीन दशमलव एक दो परसेंट।
उन्नीस सौ पचासी में दो सौ, उन्नीस सौ पचासी में तीन सौ बीस सीटें ही थी, लेकिन तीन महिलाएँ केवल जीत पाई, ज़ीरो दशमलव तीन नौ परसेंट, ज़ीरो दशमलव नौ तीन परसेंट। उन्नीस सौ नब्बे में तीन सौ बीस सीटें थी, बत्तीस महिलाएँ जीत पाई, दस परसेंट रहा भागीदारी महिलाओं की। उन्नीस सौ तिरानवे में तीन सौ बीस सीटें थी, लेकिन बाईस महिलाएं ही जीत पाई, पाँच परसेंट रहा जीत का एक प्रकार से प्रतिशत। उन्नीस सौ अंठानवे में तीन सौ बीस महिलाएँ थीं, बाईस महिलाएँ जीत पाई, छः दशमलव आठ सात परसेंट प्रतिशत रहा। फिर दो हज़ार तीन में दो सौ तीस दो सौ तीस सदस्य थे, अठारह महिलाएँ चुनी गई, सात दशमलव आठ दो परसेंट। दो हज़ार अठारह, दो हज़ार आठ में दो सौ तीस सीटों में पच्चीस महिलाओं को मिला, दस दशमलव आठ छः परसेंट। दो हज़ार तेरह में भी दो सौ तीस सीटों में पच्चीस सीटें महिलाओं को मिली। दो हज़ार अठारह में दो सौ सीट, दो सौ तीस सीटों में इक्कीस सीटें महिलाओं को मिली, नौ दशमलव एक तीन परसेंट भागीदारी रही। और दो हज़ार तेईस में दो सौ तीस सीटों में सत्ताईस सीटें मिली, तो इसमें बीजेपी की इक्कीस है और कांग्रेस की छः है, ग्यारह दशमलव सात परसेंट भागीदारी रही। उपरोक्त तालिका से स्पष्ट है कि मध्य प्रदेश राज्य के निर्माण से लेकर वर्तमान तक मध्य प्रदेश राज्य की विधानसभा में महिला जनप्रतिनिधियों की भागीदारी बहुत कम रही। सर्वप्रथम उन्नीस सौ चौहत्तर में संसद और विधानमंडल में महिलाओं के प्रतिनिधित्व का मुद्दा भारत में महिलाओं की स्थिति के आकलन संबंधी रिपोर्ट में उठाया गया था। इसमें संसद एवं विधानमंडल में महिलाओं के लिए तैंतीस परसेंट सीटों को आरक्षित करने की मांग की गई थी। इसलिए समय समय पर इस संबंध में कई बार संसद में महिला आरक्षण पर विधेयक लाए गए, लेकिन वर्तमान समय तक लागू नहीं किए गए। हमारे संविधान की प्रस्तावना में व्यक्त की गई आकांक्षाओं के अतिरिक्त अनुच्छेद चौदह, पंद्रह, तीन, उनतालीस ए और छियालीस में सामाजिक न्याय एवं अवसर की समानता की बात की गई है, ताकि राजनीतिक एवं सार्वजनिक जीवन में महिलाओं के खिलाफ भेदभाव को खत्म करने के लिए उचित उपाय किए जा सके। लेकिन यह तभी संभव है जब संसद तथा राज्य विधानमंडल में महिला जनप्रतिनिधियों की उचित भागीदारी हो। मध्य प्रदेश की राजनीति में महिलाओं की भागीदारी में बाधाएँ एवं समस्याएँ। तो मध्य प्रदेश भारत का ऐसा पहला राज्य है जिसमें जिसने स्थानीय स्वशासन संस्थाओं में महिलाओं को 50 परसेंट आरक्षण दिया हुआ है। इसके उपरांत भी राज्य की राजनीति में महिलाओं की भागीदारी पर्याप्त नहीं है। इसका कारण क्या है? इस क्षेत्र में महिलाओं के लिए सबसे बड़ी बाधा है उनमें राजनीतिक सोच, विचारधारा एवं जागरूकता की कमी का होना। मध्य प्रदेश में महिलाओं में राजनीतिक शिक्षा की कमी है। इस राजनीतिक विचार शून्यता का असर स्पष्ट रूप से भारतीय परिवारों पर देखा जा सकता है। गांवों, कस्बों में ही नहीं, शहरों की पढ़ी लिखी आधुनिक महिलाएँ भी चुनावों में उसी उम्मीदवार की योग्यता और पार्टी की विचारधारा गौण होती है तथा वोट डालते समय प्रभावी होता है, होती है, जिसे परिवार के पुरुष सदस्यों द्वारा पसंद किया जाता है। कुल मिला के जहाँ पर घर के पुरुष जिस पार्टी को या जिस कैंडिडेट को वोट देते हैं, तो अक्सर देखा गया है कि महिलाएँ भी उसी पार्टी या कैंडिडेट को वोट देती हैं और ये अक्सर होता है, है ना। फिर दूसरा जो कारण है महिलाओं की कम भागीदारी का, आम महिला के पास अपने घर व परिवार की ज़िम्मेदारी पूर्ण करने के बाद इतना वक्त ही नहीं है कि वो राजनीति में आए।
राजनीतिक वातावरण अस्वस्थ होने के कारण अधिकांश महिलाएँ राजनीति में आना ही नहीं चाहती हैं। पता नहीं क्या क्या होता है, नेम सेमिंग, पता नहीं क्या क्या, तो महिलाओं को लगता है क्या ही मतलब है जाने का। फिर वर्तमान समय में चुनाव लड़ने के लिए काफ़ी बड़े पैमाने पर वित्त की आवश्यकता होती है, जबकि महिलाएँ आर्थिक रूप से कमज़ोर होती हैं और कम आत्मनिर्भर होती हैं, इसलिए चुनावों के लिए पैसे का इंतज़ाम करना मुश्किल हो जाता है। इसी कारण चुनावी दौड़ में वो पीछे छूट जाती हैं। कुछ गिनी चुनी महिलाएँ कुछ बड़े राजनेताओं की सहायता से यदि आगे आ भी जाती हैं तो कुछ महिलाओं की उपस्थिति मात्र से कोई ढांचागत परिवर्तन नहीं आ सकता। उपरोक्त बाधाओं या समस्याओं के उपरांत भी यदि मध्य प्रदेश राज्य के निर्माण के पश्चात संपन्न प्रथम विधानसभा चुनाव से वर्तमान विधानसभा चुनाव 2018 तक आंकड़ों का विश्लेषण किया जाए तो देखा जा सकता है कि राज्य की विधानसभा में महिलाओं का प्रतिनिधित्व बढ़ता जा रहा है, लेकिन फिर भी अपेक्षित संख्या में महिला जनप्रतिनिधियों की संख्या में भागीदारी नहीं हो पा रही है। अतः इन सभी समस्याओं के समाधान के लिए सरकार को विभिन्न प्रयास करके महिला जनप्रतिनिधियों की राज्य की राजनीति में भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए कार्य करना चाहिए। राजनीति में महिलाओं की भागीदारी है तो संवैधानिक प्रावधान, भारतीय संविधान के अनुच्छेद महिला व पुरुष को समान अधिकार प्राप्त है। तो भारतीय संविधान के अनुसार महिला एवं पुरुष को समान अधिकार प्राप्त है। संविधान के अनुच्छेद पंद्रह के तहत लिंग के आधार पर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जा सकता है, लेकिन फिर भी महिलाओं की स्थिति में अधिक अंतर परिलक्षित नहीं होता। इसी कारण पंचायती राज संबंधी तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में पारित किया गया। इसके अंतर्गत महिलाओं को पंचायती राज व्यवस्थाओं के अंतर्गत प्रत्येक स्तर पर एक तिहाई आरक्षण देने की बात की गई। तिहत्तरवां संविधान संशोधन इस दिशा में एक ऐतिहासिक कदम था, क्योंकि उसमें न केवल पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा देकर ग्रामीण विकास का दायित्व सौंपा गया तथा इन संस्थाओं में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें भी आरक्षित की गई, जिसके बाद में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा इसे बढ़ाकर 50 परसेंट कर दिया गया। पंचायती राज व्यवस्था के यह आरक्षण मात्र राजनीतिक नेतृत्व को सुनिश्चित करने के लिए नहीं, बल्कि महिलाओं की सामाजिक एवं आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ करके उनको विकास संबंधी उद्देश्यों को क्रियान्वित करने के लिए प्रोत्साहित करना भी इसका मुख्य उद्देश्य रहा। मध्य प्रदेश राज्य की विधानसभा में महिलाओं की भागीदारी प्रथम विधानसभा चुनाव से देखी जा सकती है। इस भागीदारी में समय समय पर वृद्धि भी हुई है, लेकिन महिलाओं को राज्य की विधानसभा में स्थानीय सुशासन संस्थाओं की भांति उचित प्रतिनिधित्व प्राप्त नहीं हुआ। यही कारण है कि भारत की स्वतंत्रता के पचहत्तर वर्ष तथा मध्य प्रदेश की स्थापना के अड़सठ वर्ष के उपरांत भी विधानसभा में महिला प्रतिनिधियों की संख्या में उल्लेखनीय वृद्धि नहीं हुई। इसी इसका कारण महिलाओं के संसद व विधानमंडल में तैंतीस प्रतिशत आरक्षण संबंधी एक सौ छहवां अधिनियम 2023 विधेयक वर्तमान में पारित हो गया है, जिसे 2026 के पश्चात लागू किया जाएगा, जिसके कारण महिला को न तो संसद में और न ही मध्य प्रदेश राज्य विधानसभा में उचित प्रतिनिधित्व प्राप्त नहीं हुआ। मध्य प्रदेश की स्थापना के अड़सठ वर्षों में दिए गए विधान है ना कि विधानसभा चुनाव का विश्लेषण करने पर यह ज्ञात होता है कि विधानसभा में महिलाओं का प्रतिनिधित्व बहुत कम रहा। संविधान द्वारा समता का अधिकार दिए जाने के बाद भी मध्य प्रदेश विधानसभा में पुरुषों का बाहुल्य रहा।
इस संदर्भ में मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा चुनाव से लेकर वर्तमान अठारहवीं विधानसभा के चुनाव में महिला प्रतिनिधियों की संख्या का विश्लेषण करके स्पष्ट हो जाता है। सॉरी, ये सोलहवीं है ना कि अठारहवीं अठारहवीं लोकसभा। मध्य प्रदेश विधानसभा में महिलाओं की प्रतिनिधित्व संख्या बहुत कम है और जो भी महिलाएँ मध्य प्रदेश विधानसभा के सदस्य के रूप में निर्वाचित हुई हैं, वे भी केवल कुछ प्रसिद्ध राजघरानों की महिलाओं तक ही सीमित रहकर नहीं है। अतः इसका रूप में कहा जा सकता है कि महिलाओं को संसद व राज्य विधानमंडल में उचित प्रतिनिधित्व तभी प्राप्त हो सकता है जब देश की सर्वोच्च संस्था अर्थात संसद महिला आरक्षण विधेयक को लागू करके संविधान में संशोधन कर महिलाओं की तैंतीस परसेंट भागीदारी को सुनिश्चित करने का कार्य करे। मध्य प्रदेश की राजनीति में महिलाओं की क्षीण भागीदारी के कारण क्या क्या हैं, उसको देखेंगे। महिलाओं में मतदान प्रतिशत तथा विधायी सदनों में उनकी भूमिका आज भी कम है। ऐसी मानता है कि इन सदनों में कम से कम एक तिहाई महिलाओं की उपस्थिति होनी चाहिए। आज भी 230 विधानसभा सीटों में मात्र सत्ताईस महिलाएँ हैं तथा लोकसभा में मध्य प्रदेश में सिर्फ़ तीन ही सदस्य हैं। मंत्रिमंडल में मात्र पाँच महिलाएँ ही सम्मिलित हैं, जो संतोषजनक नहीं है विधानसभाओं में। तथा मंत्रिमंडल में संख्या नगण्य होने के कारण सख्त संरचना एवं नीति निर्माण एवं निर्णय निर्माण प्रक्रिया में उनकी प्रभावी भागीदारी नहीं हो पाती है। इस स्थिति के लिए जिम्मेवार कारण कौन कौन से हैं? तो पहला है सामाजिक संरचना। आज भी भारतीय समाज में महिलाओं को पुरुषों की तुलना में कमज़ोर समझा जाता है। उन्हें परिवार एवं समाज में अधीनता की स्थिति का सामना करना पड़ता है। इसके अतिरिक्त वे हिंसा, प्रताड़ना एवं अपराधों का भी शिकार हो जाती हैं। हालाँकि पिछले दो दशकों में निचले स्तर पर उनकी भागीदारी बढ़ी है, फिर भी इन कारणों से उनकी पहुँच बेहतर स्तरीय राजनीति तक नहीं हो पाई है। सामाजिक, आर्थिक एवं शैक्षणिक पिछड़ापन। सामाजिक, आर्थिक एवं शैक्षणिक क्षेत्रों में महिलाओं की स्थिति संतोषजनक नहीं है। महिलाओं में आज भी साक्षरता दर की कमी है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार प्रशासनिक, शैक्षणिक एवं व्यावसायिक क्षेत्रों में उनकी भागीदारी बहुत कम है, जिसके चलते सामाजिक एवं राजनीतिक डोमेन में अपनी भूमिका निभाने में असफल हो जाती हैं। असुरक्षित राजनीतिक माहौल। तो मध्य प्रदेश राजनीति में प्रदूषण है, यानी दलों में महिलाओं को सम्मान एवं नीति निर्धारण में स्थान नहीं मिलता है तथा उनकी स्थिति संकेतात्मक है, अर्थात उन्हें संकेत मात्र के लिए रखा जाता है। दूसरी बात, महिला होने के कारण उनमें असुरक्षा एवं सामाजिक बदनामी का भी भय बना रहता है। इसलिए या तो केवल संभ्रांत परिवारों की महिलाएँ या अत्यंत निम्न श्रेणी की महिलाएँ राजनीतिक दलों में प्रवेश करती हैं। धन बल एवं बाहुबल। तो मध्य प्रदेश में चुनावी राजनीति में धन बल एवं बाहुबल एवं अन्य अनैतिक तरीकों का प्रयोग होता है। फलस्वरूप महिलाएँ पिछड़ जाती हैं, वे प्रभावकारी भूमिकाएँ नहीं निभा पाती। बड़े बड़े निर्वाचन क्षेत्रों का चुनावी प्रबंधन उनके बस की बात नहीं होती है, इसलिए संभ्रांत एवं दबंग परिवारों की महिलाएँ ही राजनीति में आ पाती। दलित संगठन में अप्रभावकारी स्थिति।
दलीय संगठन में भी वे अपना प्रभावकारी स्थान नहीं बना पाती, जिसके कारण राजनीतिक दल उनको अपने दल का उम्मीदवार भी नहीं बनाते हैं। कुछ एक प्रसिद्ध महिलाओं को छोड़ दें तो आमतौर पर महिलाओं को दल का टिकट नहीं मिल पाता है, क्योंकि वे अपनी जीत के लिए आश्वस्त नहीं रहती हैं या आश्वस्त नहीं हो पाती। महिलाओं की राजनीतिक प्रक्रिया में सबल स्थान नहीं बनने के लिए उपरांत समस्त कारक संयुक्त रूप से जिम्मेवार हैं। यद्यपि मध्य प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में परिस्थितियाँ भिन्न होती हैं, फलस्वरूप कारण भी भिन्न होते हैं, फिर भी कमोबेश समस्त मध्य प्रदेश में एक जैसी स्थिति। महिला आरक्षण विधेयक 2023। तो हाल ही में लोकसभा एवं राज्यसभा दोनों में आ, महिला आरक्षक महिला आरक्षण विधेयक 2023 एक सौ अट्ठाईसवां संवैधानिक संशोधन विधेयक अथवा नारी शक्ति वंदन एक सौ छठवां अधिनियम 2023 पारित कर दिया गया है। यह विधेयक लोकसभा, राज्य विधानसभाओं और दिल्ली विधानसभा में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित करता है। यह लोकसभा एवं राज्य विधानसभाओं में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों पर भी लागू होगा। महिला आरक्षण विधेयक की मुख्य विशेषताएँ। पहला है लोकसभा, विधानसभा निम्न सदन में महिलाओं को आरक्षण। विधेयक में संविधान में अनुच्छेद 330 आ 330 ए शामिल करने का प्रावधान किया गया है, जो अनुच्छेद 330 के प्रावधानों से लिया गया। यह लोकसभा में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए सीटों के आरक्षण का प्रावधान करता है। विधेयक में प्रावधान किया गया है कि महिलाओं के लिए आरक्षित सीटें राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों में विभिन्न निर्वाचन क्षेत्रों में रोटेशन द्वारा आवंटित की जा सकती हैं। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों में विधेयक में रोटेशन के आधार पर महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित करने की मांग की गई। राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए आरक्षण तो विधेयक अनुच्छेद 232 आ प्रस्तुत करता है, जो प्रत्येक राज्य विधानसभा में महिलाओं के लिए सीटों के आरक्षण को अनिवार्य करता है। इसके अतिरिक्त अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों में से एक तिहाई महिलाओं के लिए आवंटित की जानी चाहिए और विधानसभाओं के लिए प्रत्यक्ष मतदान के माध्यम से चुनी गई कुल सीटों में से एक तिहाई भी महिलाओं के लिए आरक्षित होनी चाहिए। मध्य प्रदेश में विकास की राजनीति तो politics of development in Madhya Pradesh. तो तृतीय विश्व युद्ध के, सॉरी, तृतीय विश्व के आधुनिक युग के काल में मध्य प्रदेश भी अपनी चतुर्मुखी विकास करना चाहता है। यह कारण है कि जनता की भागीदारी, शासन में पारदर्शिता, कानूनों का सरलीकरण, नागरिकों के मूलभूत अधिकार, कृषि एवं उद्योग का विकास आदि कुछ ऐसे मुद्दे हैं जो वर्तमान में मध्य प्रदेश राज्य में चारों ओर गूंज रहे हैं। मध्य प्रदेश ने अपनी स्थापना से लेकर आज तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, संयुक्त विधायक दल, जनता दल, जनसंघ एवं भारतीय जनता पार्टी आदि की सरकारें देखी। इसके अलावा अन्य पार्टियों ने भी प्रदेश के विकास में योगदान दिया। राज्य में लंबी अवधि तक कांग्रेस का शासन रहा। मध्य प्रदेश की राजनीति में श्री द्वारिका प्रसाद मिश्र, श्री प्रकाश चंद्र सेठी, श्री अर्जुन सिंह, श्री सुंदरलाल पटवा, श्री श्यामचरण शुक्ल प्रदेश के ऐसे राजनेता रहे जिनके विकास कार्यों को आज भी जनता याद करती है। मोतीलाल वोरा ने अपने कार्यकाल में प्रदेश के विकास कार्य हेतु अनेक कार्यक्रम स्टार्ट किए। उसी प्रकार श्री दिग्विजय सिंह, उमा भारती, बाबूलाल गौर एवं शिवराज सिंह चौहान एवं डॉक्टर मोहन यादव भी प्रशासन पर अच्छी पकड़ बनाए हुए हैं। परंतु मध्य प्रदेश प्रकृति की अपार संपदा से समृद्ध होने के पश्चात भी जितना विकास आज तक होना चाहिए उतना नहीं हो पाया है। तो वर्तमान में मध्य प्रदेश पिछड़े राज्यों में गिना जाता है। बीमारू जो स्टेट है उसमें मध्य प्रदेश एक स्टेट हुआ करता था। हालाँकि अभी भी वो टैग हटा नहीं है, लेकिन ठीक है, मध्य प्रदेश ने कुछ प्रगति की है, लेकिन इतनी भी नहीं की है कि अब वो बीमारू नहीं है। अभी भी थोड़ा बहुत बीमारू तो है ही। चलिए देखते हैं वर्तमान में भी मध्य प्रदेश के पिछड़े राज्यों में गिने जाने के लिए कौन कौन से कारक मौजूद हैं। तो पहला है भौगोलिक कारक। मध्य प्रदेश भौगोलिक रूप से भू आवेष्टित राज्य है। मध्य प्रदेश में भौगोलिक रूप से आदिवासी क्षेत्र दूरस्थ आंचलिक क्षेत्रों में आदिवासियों की अलग ही संस्कृति है। ये आदिवासी बदले हुए समाज, बदले हुए समय, आधुनिकता और विकास की अवधारणा से दूर थे। लंबे समय तक इनका संपर्क बदले हुए परिवेश से नहीं हुआ था। इसके साथ ही मध्य प्रदेश के प्रशासन ने भी इनकी ओर कोई विशेष ध्यान नहीं दिया। अतः यह आदिवासी बहुलता वाले क्षेत्र अविकसित ही रह गए। लेकिन वर्तमान में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा अनुसूचित जनजाति के विकास के लिए विभिन्न विकास एवं कल्याणकारी योजनाओं का संचालन किया जा रहा है। इसका प्रभाव इनके जीवन में दिखाई देता है। जैसे हाल ही में मध्य प्रदेश के मंडला ज़िले में बैगा जनजाति को हैबिटाट राइट देने का निर्णय प्रदेश सरकार द्वारा लिया गया। इसके अतिरिक्त भगवान बिरसा मुंडा स्वरोजगार योजना, टांट्या मामा आर्थिक कल्याण योजना, मुख्यमंत्री अनुसूचित जनजाति विशेष परियोजना, वित्त पोषण योजना को स्वीकृति प्रदान की गई है। आर्थिक आर्थिक कारण कौन कौन से हैं? तो मध्य प्रदेश शासन के कोष की स्थिति ठीक नहीं, स्थिति ठीक नहीं है। शपथ लेने वाली नई सरकार को शिकायत रहती है कि पूर्ववर्ती सरकार ने खजाना खाली कर दिया है। शासन का लगभग तिहत्तर परसेंट राजस्व पेंशन एवं वेतन में जा रहा है। देखिए, तिहत्तर परसेंट राजस्व। कर्ज व ब्याज के भुगतान का बाईस परसेंट जोड़ने पर पंचानवे प्रतिशत व्यय हो जाता है। शेष पाँच प्रतिशत से विकास के कार्य पूरे कर पाना अत्यंत कठिन है। इसके साथ ही केंद्र सरकार भी पूर्ण रूप से राज्य को मदद नहीं दे पाती है और क्षेत्रफल बड़ा होने के कारण विकास कार्य की गति धीमी है। ऐतिहासिक तो मध्य प्रदेश ऐतिहासिक दृष्टि से पिछड़ा हुआ जिला है, पिछड़ा हुआ राज्य है। मध्य प्रदेश का अधिकांश क्षेत्र देसी रियासतों का हिस्सा था। इंदौर, ग्वालियर, भोपाल जैसी बड़ी रियासतों में विकास के कुछ काम हुए, किंतु छोटी रियासतों में विकास की कोई दृष्टि, सोच या विकास कार्यक्रम नहीं था। अतः ऐतिहासिक दृष्टि से भी क्षेत्र पिछड़ा ही रहा। राजनीतिक कारण मध्य प्रदेश में चार मुख्यमंत्रियों के अतिरिक्त सभी मुख्यमंत्री दो ढाई साल बदलते रहे। किसी भी मुख्यमंत्री को पद ग्रहण करने के पश्चात स्थिति समझने में विकास की योजना को प्राथमिकता एवं मूर्त रूप देने, अधिकारियों से कार्य कराने में लगभग एक वर्ष लग जाता है। ऐसे में जो शासक शासन पर बैठता है, उसे शासन की नीतियाँ समझने में ही एक वर्ष लग जाता है। जब तक योजनाएँ बनती हैं, तब तक सरकार ही बदल जाती है। लेकिन मध्य प्रदेश में वर्ष 2003 से 2018 में पंद्रहवीं विधानसभा के चुनाव पश्चात कुछ समय कांग्रेस की सरकार रही, परंतु पुनः 2020 में वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। अतः राज्य को स्थिर सरकार एवं प्रशासनिक व्यवस्था प्राप्त हुई है।
इसके कारण राज्य के विकास में तीव्रता दिखाई देती है। निर्वाचकीय तो प्रदेश में मतदाताओं की मजबूरी रही है कि कांग्रेस को वोट दें या भाजपा को। दलितों और पिछड़े वर्ग के हकों की बात करने कारण प्रदेश की राजनीति में Samajwadi party, Bahujan Samajwadi party, sorry, Bahujan Samaj party, communist party, Gongpa, Lojpa आदि दलों ने भी राज्य के कई क्षेत्रों में अपनी पकड़ मजबूत की है, लेकिन मध्य प्रदेश में ये सभी दल बहुत विस्तृत और संगठन मजबूत नहीं है, जो सत्ता संघर्ष में कांग्रेस और भाजपा को चुनौती देकर स्वयं सत्ता प्राप्त कर सकें। अतः जनता को केवल दो पार्टियों के मध्य ही चुनाव करना पड़ता है। प्रशासनिक शासन की सभी नीति घोषणाएँ विकासोन्मुखी एवं अच्छी होती हैं, किंतु उनके क्रियान्वयन की प्रक्रिया में लालफीताशाही, उदासीनता, तटस्थता, उत्तरदायित्व, अनुशासनहीनता, अकर्मठता, भ्रष्टाचार आदि के कारण लक्ष्य पूरा नहीं हो पाता है। मध्य प्रदेश में यही स्थिति है। राज्य की योजनाएँ केंद्र सरकार द्वारा शुरू तो होती हैं, परंतु आम जनता को योजनाओं का प्रत्यक्ष लाभ प्राप्त नहीं हो पाता। उपरोक्त सभी कारणों की वजह से मध्य प्रदेश की गणना देश के पिछड़े राज्यों में की जाती है। वर्तमान में जनता जागृत हो चुकी है। जनता किसी भी लोभ या लालच में पड़कर, किसी भी लोभ या लालच में पड़कर वोट नहीं दे पा रही है, बल्कि अब जनता विकास चाहती है। वर्तमान में सरकार द्वारा विभिन्न विकास एवं कल्याणकारी योजनाएँ क्रियान्वित की जा रही हैं, जिनमें सड़कों का पुनर्निर्माण, विद्युत भवन, विद्युत उत्पादन में बढ़ोतरी व सबके लिए पेयजल एवं आवास की व्यवस्था एवं शिक्षा स्वास्थ्य का प्रबंध आदि मुख्य रूप से ध्यान दिया गया है। जो निम्नानुसार है। पहला है सड़कों का पुनः निर्माण। विकास की प्रथम प्राथमिकता राज्य के समस्त जर्जर सड़कों के पुनर्निर्माण के साथ नई सड़कों का निर्माण। इसलिए प्रदेश सरकार की संस्था मध्य प्रदेश सड़क विकास निगम लिमिटेड सरकार के विभिन्न रणनीतिक प्राथमिकताओं और क्षेत्रीय लक्ष्यों में योगदान दे रहा है, जैसे बुनियादी ढांचे का विकास, प्रतिस्पर्धा और निजी भागीदारी को बढ़ावा देने के लिए संरचनात्मक सुधार, संतुलित क्षेत्रीय विकास, ग्रामीण विकास और इस प्रकार गरीबी उन्मूलन। लक्ष्य क्या है? एक एकीकृत परिवहन प्रणाली प्रदान करना जो सुरक्षित, कुशल, सस्ती, सभी के लिए सुलभ और पर्यावरण की दृष्टि से टिकाऊ हो। ग्रामीण आबादी के लिए न्यूनतम एवं सस्ती बुनियादी जरूरतों का प्रावधान सुनिश्चित करना सरकार की नीतिगत रूपरेखा के अनुरूप एमपीआरडीसी नीति के उद्देश्य हैं। पहला है निजी क्षेत्र के साथ साझेदारी में रखरखाव एवं उन्नयन पर जोर देते हुए राष्ट्रीय राजमार्गों, राज्य मार्गों और जिला प्रमुख जिला सड़क नेटवर्क का निर्माण, रखरखाव एवं उन्नयन जारी रखें। वाहन ओवरलोडिंग पर प्रभावी नियंत्रण एवं पर्याप्त रखरखाव सुनिश्चित करके सड़क नेटवर्क में उच्च स्तर के निवेश की रक्षा करना। वाणिज्यिक और सर्वोत्तम अभ्यास सिद्धांतों के अनुरूप के माध्यम से दक्षता। तो वाणिज्यिक और सर्वोत्तम अभ्यास सिद्धांतों के अनुप्रयोग के माध्यम से दक्षता एवं सुरक्षा को बढ़ावा देना और इस प्रकार सुरक्षित, विश्वसनीय, सस्ती एवं लागत प्रभावी सेवाओं का सेवाओं तक पहुंच सुनिश्चित करना।
रख रखाव और निर्माण गतिविधियों के निगमीकरण, व्यवसायीकरण और आउटसोर्सिंग के माध्यम से परिवहन सेवाओं और बुनियादी ढांचे के प्रावधान दक्षता में सुधार करना, जनता के लिए सस्ती परिवहन सेवाएँ, बुनियादी ढांचे एवं सहायक सार्वजनिक सुविधाओं तक पहुँच सुनिश्चित करना। इसके अतिरिक्त वर्ष 2000 में प्रारंभ केंद्र प्रायोजित प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना द्वारा मध्य प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्रों को पक्की सड़क से जोड़ने का कार्य किया जा रहा है। इसी योजना की तर्ज पर वर्ष दो हज़ार दस ग्यारह में मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना मध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रारंभ की गई। इस योजना का मुख्य उद्देश्य सामान्य वर्ग के 500 से कम जनसंख्या वाले गांवों में व ढाई सौ से कम जनसंख्या वाले आदिवासी बहुल गांवों में सड़कों का निर्माण करना था। विद्युत उत्पादन में बढ़ोतरी। मध्य प्रदेश में सरकार द्वारा विकास के अंतर्गत विभिन्न उत्पादन में बढ़ोतरी की योजनाएँ बनाई गई हैं। मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश देश के 11 पीक पावर डिफिसिट राज्यों के पाँच राज्यों में पाँचवें स्थान पर आता है। राज्य में 1500 से 1700 मेगा वाट विद्युत की कमी हमेशा बनी रहती है। इसी समस्या से निजात पाने हेतु सरकार द्वारा राज्य के खंडवा ज़िले में मध्य प्रदेश सरकार एवं गुजरात सरकार के संयुक्त तत्वाधान में 200 मेगावाट का विद्युत संयंत्र लगाया गया है। वर्तमान में कई अन्य पावर प्रोजेक्ट एवं नवीनीकृत ऊर्जा संसाधन के विकास के लिए मध्य प्रदेश सरकार द्वारा नवीनीकरण ऊर्जा नीति 2022 प्रस्तावित की गई है। इससे राज्य के सभी गाँवों में 24 घंटे बिजली प्रदान करना संभव हो सकेगा। मध्य प्रदेश में नवीकरण ऊर्जा क्षमता 11 गुना बढ़ी है। यह राज्य की स्थापित क्षमता का लगभग 24 परसेंट है। सौर ऊर्जा क्षमता बावन परसेंट बढ़ी है। वर्तमान में 1000 मेगावाट क्षमता के सौर पार्क संचालित हैं और सत्रह सौ अठहत्तर मेगावाट के पार्क जल्द ही प्रारंभ हो जाएँगे। इसके साथ ही तैंतीस सौ पचास मेगावाट क्षमता की परियोजनाएँ लागू होने की प्रारंभिक दिशा में है। इससे 1000 मेगावाट क्षमता की सोलर पार्क परियोजनाएँ, ढाई सौ megawatt Mandsaur solar park, 750 megawatt Rewa solar park शामिल है। रीवा मेगा पार्क को नवाचारी प्रयासों की वजह से कई पुरस्कार मिले। इसने प्रति इकाई दो दशमलव नौ सात रुपए की न्यूनतम मूल्य दर हासिल की। इसे विश्व बैंक के प्रेसिडेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। पेयजल एवं शिक्षा की व्यवस्था। तो राज्य में सरकार द्वारा पेयजल एवं शिक्षा तथा स्वास्थ्य का प्रबंधन किया जा रहा है। वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में कांग्रेस का साक्षरता, सॉरी, मध्य प्रदेश का साक्षरता दर कितनी थी? तेरह दशमलव एक छः परसेंट थी, जो बढ़कर वर्ष दो हज़ार ग्यारह में उनहत्तर दशमलव तीन हो गई। पेयजल हेतु विश्व बैंक एवं एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, ने भी ऋण दिया है तथा विभिन्न योजनाओं को क्रियान्वित करके राज्य का विकास किया जा रहा है। अतः निष्कर्ष रूप में यह कहा जा सकता है कि किसी भी पार्टी को दल, किसी भी पार्टी के दल को यदि मध्य प्रदेश में स्थायी टिके रहना है तो विकास की राजनीति को अपनाना ही पड़ेगा। पिछले दो विधानसभाओं में भारतीय जनता पार्टी ने इसी विकास के मुद्दे को ध्यान में रखकर राज्य में कार्य किया। वर्तमान समय में राज्य के चतुर्मुखी विकास किया जा रहा है, जो निम्नानुसार है। मध्य प्रदेश में विकास की राजनीति का परिणाम। मध्य प्रदेश में शासन तंत्र को चलाने हेतु जनता को विकास दिखाना पड़ेगा। वर्तमान में शहरी जनसंख्या के साथ ही ग्रामीण जनता भी जागृत होकर विकास चाहती है।
और इसी के परिणाम स्वरूप धीरे धीरे मध्य प्रदेश में विकास दिखाई दिया। निरीक्षण द्वारा वर्ष 2023-24 तक मध्य प्रदेश में निम्न प्रकार विकास दिखाई दिया है। राज्य का विकास दर उन्नीस दशमलव सात परसेंट देश में सर्वाधिक है। देश की इंडस्ट्री में मध्य प्रदेश चार दशमलव छह प्रतिशत का योगदान दे रहा है। पिछले दशक में सकल घरेलू उत्पादों में दो परसेंट पर की वृद्धि हुई है। बिजली का उत्पादन पाँच हज़ार से बढ़कर इक्कीस हज़ार हो गया है। बिजली का उत्पादन पाँच हज़ार से बढ़कर इक्कीस हज़ार हो गया है। कई बार कृषि कर्मण पुरस्कार प्राप्त करने के बाद मध्य प्रदेश ने पंजाब एवं हरियाणा में भी सर्वे के लिए आवेदन किया है। प्रदेश में सम्मिलित सहभागिता परिषद का भी संगठन किया गया है। मध्य प्रदेश में सीलिंग मंजूरी से तिरालीस लाख हेक्टेयर से अधिक ज़मीन हो गई है। श्री अन्न उत्पादकों के लिए रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना चार जनवरी 2024 को प्रारंभ की गई, जिसके तहत मोटा अनाज जैसे कोदो, कुटकी, रागी, ज्वार, बाजरा आदि श्री अन्न उत्पादन करने वाले जनजातीय भाई बहनों को दस रुपए प्रति किलो प्रोत्साहन राशि प्रदान की जाएगी। रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना डॉक्टर मोहन यादव के नेतृत्व वाली सरकार की प्रथम प्रमुख योजना है, इसका सीधा लाभ किसानों को प्राप्त होगा। फिर लोक सेवा विधान अधिनियम बनाने वाला मध्य प्रदेश प्रथम राज्य, समय पर व्यवसाय करने वाले लोगों को सामान नहीं दिया जाता था। कृषकों को समर्थन मूल्य पर गेहूँ, यानी गेहूँ कितना है? बाईस सौ पचहत्तर रुपये राज्य सरकार द्वारा एक सौ पच्चीस रुपये बोनस सहित चौबीस रुपये मूल्य दिया जा रहा है। प्रधानमंत्री सड़क, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क में शीर्ष राज्य है मध्य प्रदेश। वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में कुल राजकोषीय घाटा सकल घरेलू, सकल राज्य घरेलू उत्पादन हाँ वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में कुल राजकोषीय घाटा सकल राज्य घरेलू उत्पाद चार दशमलव पाँच परसेंट अनुमानित किया गया। स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में सोलह हज़ार पचपन करोड़ रुपए का प्रावधान प्रस्तावित था, जो कि वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस की तुलना में लगभग सत्रह दशमलव सत्रह परसेंट अधिक है। ई गवर्नेंस में शीर्ष पाँच राज्यों में शामिल है मध्य प्रदेश, इकतीस दशमलव एक एक लाख किसान क्रेडिट कार्ड जारी किए गए हैं। मुख्यमंत्री कन्यादान योजना की राशि में वृद्धि हुई है, लगभग पचपन लाख हो गई है, सॉरी पचपन हज़ार हो गई है ये। अनुसूचित जातियों की संस्कृति के संरक्षण के लिए आस्थान योजना चलाई जा रही है। मध्य प्रदेश पोषण नीति 2020 को स्वीकृति मिली, पोषण नीति 2020। फिर महिलाओं के आर्थिक स्वावलंबन के लिए लाडली बहना योजना से आर्थिक सहायता प्रदान की जा रही है। सर्वाधिक सोयाबीन उत्पादक राज्य, देश का 60 परसेंट उत्पादन यहीं हो रहा है। शिक्षा के क्षेत्र में मुख्यमंत्री मेधावी विद्यार्थी योजना प्रारंभ की गई। एशिया का प्रथम एवं विश्व का तृतीय परमाणु लेजर रिसर्च सेंटर इंदौर में उन्नीस फरवरी उन्नीस सौ चौरासी को स्थापित किया गया। देश का पहला सौर ऊर्जा आधारित टेलीफोन एक्सचेंज आयोसला पारा शिवपुरी में है। देश का पहला राज्य जहां पंचायतों में 50 परसेंट महिला आरक्षण है। विश्व का दूसरा, भारत का पहला आदिवासी संचार अनुसंधान केंद्र झाबुआ में है। देश का पहला मोबाइल बैंक खरगोन में है। देश का पहला विकलांग पुनर्वास केंद्र जबलपुर में है। मध्य प्रदेश के रीवा ज़िले में 750 मेगावाट का सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित है। मध्य प्रदेश राज्य के सिंचित क्षेत्र में वृद्धि हुई है। मध्य प्रदेश के विकास के लिए केंद्र सरकार का योगदान। राज्य में विभिन्न समस्याओं का नियोजन आर्थिक नियोजन के बिना संभव नहीं हो सकता है। केंद्र द्वारा राज्य को वित्तीय सहायता से क्षेत्र में सुधार एवं विकास की संभावनाएँ बढ़ती हैं। अतः केंद्र द्वारा भारत के संघ राज्यों में सामाजिक आर्थिक असंतुलन, औद्योगिकीकरण की आवश्यकता, खाद्यान्न की आवश्यकता, निर्धनता, बेरोजगारी, अशिक्षा, जनसंख्या वृद्धि आदि समस्याओं से निपटने के लिए सहायता दी जाती है। इस हेतु सरकार की अनेक योजनाएँ कार्यरत हैं। पहला है योजना आयोग या नीति आयोग। राज्यों में नियोजन हेतु केंद्रीय मंत्रिमंडल के प्रस्ताव पर 15 मार्च 2000 15 मार्च 1950 में भारत में योजना आयोग का गठन किया गया। योजना आयोग के स्थान पर 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की गई। इसकी कार्य प्रणाली पूर्व योजना जैसी ही है, पूर्व योजना आयोग जैसी ही है। इसका प्रमुख उद्देश्य उत्पादन में वृद्धि करना एवं जीवन स्तर ऊँचा उठाना है तथा जनता एवं लोकतांत्रिक मूल्यों पर आधारित ऐसी सामाजिक आर्थिक व्यवस्था का विकास करना है, जिनमें राष्ट्र की सभी संस्थाओं के अंतर्गत सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय प्राप्त हो। इसके लिए नीति आयोग की स्थापना की गई है। समय समय पर यह नीति आयोग राज्य सरकार को सहायता करता है। नीति आयोग द्वारा समग्र विकास हेतु विभिन्न विकास योजनाओं का निर्माण किया जाता है। राष्ट्रीय विकास परिषद देश की संघीय व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए योजना निर्माण में राज्यों को प्रतिनिधित्व देने के हेतु वर्ष उन्नीस सौ बावन में राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया। राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है एवं केंद्रीय मंत्रिमंडल के मंत्री राज्यों के मुख्यमंत्री इसके सदस्य होते हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद का निर्माण निम्नलिखित उद्देश्यों को लेकर किया गया। पहला, योजना की सहायतार्थ राष्ट्र के स्रोतों व परिश्रम को सुदृढ़ एवं विकसित करना, देश के सभी भागों में संतुलित विकास के प्रयास करना, राज्यों में समरूप आर्थिक नीति को प्रोत्साहित करना। वित्त आयोग, केंद्र सरकार द्वारा नीति आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद के अतिरिक्त वित्त क्षेत्रों में केंद्र व राज्यों के परस्पर संबंधों को बनाने के लिए संविधान के अनुच्छेद दो सौ अस्सी में वित्त आयोग के गठन की बात की गई है। वित्त आयोग अर्धलिखित सिफारिशें राष्ट्रपति राष्ट्रपति को देता है। पहला, केंद्र व राज्य के बीच करों के राजस्व के वितरण के संबंध में राज्यों को सहायता अनुदान का सिद्धांत निर्धारित करने में और केंद्र व राज्यों के बीच वित्तीय संबंधों के बारे में नीति तैयार करने में। केंद्र व मध्य प्रदेश के बीच करों का वितरण, राज्य का विकास करने में करों की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। संविधान के अनुसार केंद्र सरकार व मध्य प्रदेश के बीच करों का वितरण निम्न अनुसार किया जाता है। पहला है राजस्व के स्रोत। तो राज्य सरकार की आय के साधनों का उल्लेख दूसरी सूची में किया गया। राज्य से राजस्व से प्राप्त भूमि, भवन कर, विद्युत कर, वाहन कर, राजस्व आदि सभी राज्य सरकार द्वारा लिया जाता है और राज्य सरकार ही उसका प्रयोग करती है। केंद्र द्वारा संग्रहित कर तो कुछ मदों पर कर वसूलने का अधिकार केंद्र सरकार को दिया जाता है। इसमें केंद्र सरकार करों को संग्रहित करेगी, किंतु प्रयोग के लिए वह पुनः राज्य सरकार को ही सौंप देगी। उदाहरण के लिए रेल किरायों पर कर, समाचार पत्रों पर कर, फिर है केंद्र द्वारा आरोपित राज्य द्वारा संग्रहित कर, तो मुद्रांक शुल्क, औषधि एवं प्रसाधन सामग्री पर उत्पादन शुल्क आदि केंद्र सरकार द्वारा आरोपित किए जाएँगे, किंतु राज्य द्वारा अपने क्षेत्र में संग्रहित किए जाएँगे। इस प्रकार यह शुल्क ऐसे हैं जिनमें राज्य सरकार को ही लाभ होता है। केंद्र द्वारा संग्रहित कर राज्यों में वितरित करना। संविधान के अनुच्छेद दो सौ बहत्तर के अनुसार कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जिन पर केंद्र सरकार कर वसूल करती और उसे केंद्र व राज्यों के बीच वितरित करती है। उदाहरण के लिए आयकर। अन्य कर में राष्ट्रपति द्वारा वित्तीय संकट की घोषणा करने पर राज्य के वित्तीय अधिकारों पर केंद्र सरकार का नियंत्रण हो जाता है। राष्ट्रपति द्वारा राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधेयकों को स्वीकृति हेतु मंगाया जा सकता है। राष्ट्रपति राज्यों के अनुदान तथा करों के वितरण प्रस्ताव को स्थगित भी कर सकता है। अभ्यास प्रश्न, तो मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? उमा भारती थी। मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्य सचिव, महिला मुख्य सचिव कौन थी? तो ये निर्मला बूच थी। फिर वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में गठित मध्य प्रदेश के प्रथम मंत्रिमंडल में पहली महिला कैबिनेट मंत्री कौन थी? तो कौन थी पहली कैबिनेट मंत्री? सी पद्मावती देवी। मध्य प्रदेश की प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री जमुना देवी थी। वर्तमान मध्य प्रदेश सरकार में महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है? तो ये हैं श्रीमती संपतिया उइके।